Hi guys, I know आप कर रहे थे मेरा इंतज़ार to know the latest news and all the gossip. So why wait, get ready and let's start the program. तो जैसे कि आप लोग जानते हैं कि हमारी इंडस्ट्री के तीन वेटरन एक्टर्स हैं और तीनों का ताल्लुक जो है वो showbiz से है। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ रैम्बो की मिसेस sahiba की, और जो sahiba हैं उनके बारे में ऑलरेडी आप लोग जानते हैं कि वो निशो बेगम की जो हैं वो बेटी हैं। निशो बेगम जो हैं, आपको पता है कि पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री का जब उरूज था उस वक्त की वो सुपरस्टार हैं और वो हमारी एक लिविंग लेजेंड भी हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि उन्होंने ख़ुद सोशल मीडिया पर आकर कई मर्तबा ख़ुद पर होने वाली तनकीद का जवाब दिया कि उन्होंने इतनी ज़्यादा शादियां क्यों की और ये कि वो अब भी शादी की ख्वाहिशमंद क्यों हैं इस उम्र में भी। उसकी रीज़न्स जो भी हैं, लेकिन उसके चलते अब उनकी अपनी बेटी यानी sahiba ने अपनी ही वालदा से ताल्लुकात को क्यों तोड़ लिया है। पिछले एक साल से वो अपनी वालदा की शक्ल देखने की भी रवादार क्यों नहीं है, वो अपनी बेटी को यानी निशो जो है वो अपनी बेटी को क्यों नहीं मिल सकती हैं, और sahiba जो हैं वो अपनी वालदा का बाइकआउट क्यों कर रही हैं। हालांकि आप लोग जानते हैं कि अदाकारा निशो जो हैं वो बता चुकी हैं कि उन्होंने sahiba की अकेले यानी सिंगल पेरेंट के तौर पे जो है वो परवरिश की थी जब बचपन ही में उनके वालिद उनको छोड़कर चले गए थे। उनकी ज़िंदगी में ट्विस्ट उस वक्त आया जब sahiba जो हैं वो हमेशा अपनी वालदा से ये सवाल किया करती थी कि आखिर उनके वालिद कौन थे, उनके वालिद उनको क्यों छोड़कर गए और उनकी सेपरेशन की रीज़न क्या थी। फिर आप लोगों ने देखा कि जो sahiba हैं उनकी शादी हो गई, उनके बेटे अब उनसे भी बड़े बड़े माशाल्लाह दिखाई देते हैं, इतने बड़े हो गए हैं, उनकी भी अब शादियां होने वाली हैं। ऐसे में निशो के अंदर ये चीज़ तो ख़त्म हो चुकी थी कि उनके वालिद कई सदियां पहले छोड़ के जा चुके थे, मगर अपनी लेट फिफ्टीज़ या फोर्टीज़ की एज में आके sahiba को अचानक एक दिन कॉल आई और उनको पता चला कि उनके वो वालिद जो उनसे बिछड़ चुके थे, जो उनको बचपन में छोड़कर चले गए थे, वो दोबारा उनसे मिलना चाहते हैं। आ, sahiba ने जब अपने वालिद से मुलाकात की और मुलाकात के बाद उन्होंने बजाय इसके कि वो अपने वालिद के साथ और अपनी वालदा के साथ दोबारा उस चीज़ को रिन्यू करती, उन्होंने अपनी वालदा के साथ ही ताल्लुकात तोड़ दिए। उसके ऊपर अब एक साल के बाद खामोशी तोड़ी है अदाकारा निशो ने। उन्होंने रोते हुए जो बयान जारी किया है अपनी बेटी के बारे में और जिस तरह से वो अब इन तमाम रिश्तों से नाला दिखाई दे रही हैं, ये तमाम तफसीलात मैं आपको बताऊंगी। इससे पहले कि मैं ये तमाम तफसीलात आपको बताऊं, मैं ये बता दूं कि जितनी भी इंफॉर्मेशन मैं शेयर कर रही हूं ये सारी की सारी तमाम अखबारात में, मीडिया चैनल्स पर छप चुकी है और ये रिकॉर्ड का हिस्सा है, रिकॉर्ड का हिस्सा है। चलिए अब सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो निशो बेगम है वो बेसिकली अपनी बेटी को याद करके आप दीदा हो गई और उन्होंने कहा कि पिछले आठ नौ महीने हो गए हैं कि उन्होंने अब तक अपनी बेटी की शक्ल तक नहीं देखी है।
माजी की मकबूल अदाकारा हैं जी निशो बेगम। उन्होंने अपनी बेटी अदाकारा sahiba के हवाले से ये बात की और उन्होंने कहा कि आठ नौ महीने से ना तो वो अपनी बेटी से मिल पाई हैं, ना ही उनकी बेटी ने उनसे कोई बात की है और बाकायदा तौर पे ये बात करते हुए वो टीवी चैनल पर एक इंटरव्यू के दौरान आबदीदा हो गई, रोना शुरू हो गई और उसके बाद उनकी ये वीडियो वायरल हो गई। लोगों ने बहुत सारे सवालात उठाना शुरू किए और sahiba को ये कहना शुरू किया कि आखिर वो आपकी वालदा हैं, आप अपनी वालदा से क्यों नहीं मिलना चाहती। निशो बेगम ने हाल ही में जिस प्रोग्राम के अंदर शिरकत की, उस प्रोग्राम का नाम ज़बरदस्त है, जहाँ पर उन्होंने मुख्तलिफ मामलात के ऊपर खुलकर बात की। ज़िंदगी के पछतावे से मुतल्लिक जब उनसे सवाल पूछा गया तो इस सवाल पर निशो बेगम ने अपनी पहली शादी को कहा कि वो उनकी ज़िंदगी का एक गलत फ़ैसला था और इस पर आज तक उनको पछतावा है। उन्होंने बताया कि उन्होंने फ़िल्म अदाकारी का आगाज़ करने के लिए पाँच साल पहले अपनी जवानी में ही शादी की थी, लेकिन अब सोशल मीडिया पर अफवाहें फैलाई जा रही हैं और उन्होंने कहा कि मैंने स्कूल के ज़माने में ही मुतअद्दिद शादियां की, जो कि गलत बात है। निशो बेगम के मुताबिक उन्होंने अदाकारी का आगाज़ करने के बाद पाँच साल बाद शादी की, जो कि एक गलत फ़ैसला था। उन्होंने बताया कि पहली शादी आ, उनसे उनका सब कुछ उनसे छीन लिया गया। यानी उनका कहने का मकसद ये था कि जब उनकी पहली शादी हुई तो जो उनके पहले ससुराली थे या जो उनका शौहर था वो बहुत ही लालची था। उन्होंने कहा कि उस ज़माने में उन्होंने जो गाड़ियाँ, जो घर, जो जेवर और दूसरी मलकियत हासिल की थी, जो कमाया था उन्होंने, वो सब कुछ उनकी पहली शादी उनसे छीन कर चली गई। यानी उन्होंने कहा कि उन्होंने अपनी मालो मलकियत के छिन जाने पर उन्हें कोई अफसोस नहीं है, लेकिन उन्होंने अपनी पहली शादी से एक कीमती चीज़ पाई थी और वो थी जो पहली चीज़ उन्होंने बचाई थी अपनी पहली शादी में, वो थी उनकी बेटी यानी कि sahiba. अब वो इस बात पर आबदीदा थी, दुखी थी कि पहला शौहर अच्छा नहीं निकला, पहले शौहर ने उनके साथ अच्छा सलूक नहीं किया, पहला शौहर उनकी गाड़ियाँ, उनका मालो मता छीन कर भाग गया, लेकिन उन्होंने अपनी बेटी को एटलीस्ट जो है वो उसमें बचा लिया था। निशो बेगम ने कहा लेकिन कई साल के बाद उनसे उनका सब कुछ अब छीन चुका है, यानी कि दोबारा वो पहला शौहर जो उनकी गाड़ियाँ, उनका मालो मता, उनकी जायदाद सब कुछ छीन कर उनसे चला गया था, वो दोबारा उनकी ज़िंदगी में आया और आकर उनकी बेटी को भी छीन कर उनसे चला गया। उन्होंने कहा कि वो बेयारो मददगार बन चुकी हैं, खुद को इंतहाई बेबस महसूस करती हैं। उन्होंने कहा कि पहले शौहर की वजह से वो गुज़श्ता आठ नौ महीने से अपनी बेटी sahiba से मिल नहीं सकी हैं। बेटी से ना मिल पाने की बात करते हुए वो आबदीदा हो गई और उन्होंने कहा कि बेटी से ना मिल पाने की वजह से उन्हें ऐसा लगता है कि किसी ने उनका कलेजा उनके सीने से बाहर निकाल लिया। ज़ाहिर बात है माँ तो माँ होती है, ऑब्वियसली जो sahiba हैं वो खुद एक माँ हैं, वो खुद दो जवान बेटों की माँ हैं, तो वो समझती होंगी कि माँ की फीलिंग्स क्या होती हैं। निशो बेगम के मुताबिक उन्होंने कहा कि वो अपनी ज़ाती और घरेलू मामलात सोशल मीडिया पर नहीं लाना चाहती थी, लेकिन अब जबकि बात सोशल मीडिया पर आ ही गई है तो वो भी अपने अंदर दफन तूफ़ान को सामने ले आई हैं। उन्होंने कहा कि पिछले आठ नौ महीने से वो ये तूफ़ान अपने अंदर जो है वो बर्दाश्त कर रही थी, लेकिन अब उनसे बर्दाश्त नहीं हुआ और अब क्योंकि उनकी बेटी ने पिछले एक साल से उनका मुंह नहीं देखा, इसलिए वो इसके ऊपर बात करना चाहती हैं। उन्होंने बताया कि गुज़श्ता आठ माह से वो अपनी बेटी sahiba से क्योंकि नहीं मिल पाई, इसलिए उन्होंने इसका इल्ज़ाम अपने पहले शौहर पर आयद किया। उन्होंने कहा कि sahiba के जो वालिद हैं उन्होंने पहले भी उनके साथ ज़िंदगी में आकर ये सब कुछ किया था और अब की बार वो बेटी से मिलने के लिए आए और उन्होंने बेटी का, यानी इन the sense कि वो ये कहना चाह रही कि दिमाग ख़राब किया कि उसकी बेटी जो है वो वो जो कहानी वालिद ने सुनाई होगी उसके बाद वो अपनी वालदा से मिलने की रवादार नहीं रही। आपको बताऊं कि sahiba ने ज़िंदगी में पहली बार मार्च 2024 में अपने हकीकी वालिद से मुलाकात की थी, जिसके बाद वो मुतअद्दिद बार वालिद से मिलने लग गई। आपको बताऊं कि आपको याद होगा कि sahiba ने ये कहानी इस तरह से बताई थी कि कई सालों के बाद जब उनके वालिद ने उनसे कांटेक्ट किया था तो वो बेसिकली उन्होंने रैम्बो से किया था और रैम्बो को कहा था कि वो अपनी बेटी से बात करना चाहते हैं और फिर उसके बाद रैम्बो ने कन्विंस किया था sahiba को। हालांकि sahiba ने अपने व्लॉग में बताया था कि उन्होंने इनकार कर दिया था अपने वालिद से मिलने के लिए, लेकिन जब उनके वालिद आए और फिर sahiba ने उसके ऊपर एक व्लॉग शूट किया और ज़ाहिर बात है कि एक बेटी जो अपनी ज़िंदगी में पहली बार अपने वालिद की शक्ल देखे, बाप के लम्स को महसूस करे, तो वो जो एक जज्बाती से मनाजिर होते हैं वो व्लॉग देखकर सब लोग रोए थे, सबकी आंखें जो हैं वो अश्कबार हुई थीं। और उसके बाद फिर nisho हैं जो हैं वो सामने आई थी और nisho ने कहा था कि अगर उनकी बेटी अपने वालिद से राब्ता रखना चाहती हैं तो ठीक है, उनको कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन उनको दुख ज़रूर है कि उनकी बेटी इतने सालों के बाद जब उन्होंने पाल के पाल पोस के बड़ी की, शादी की, सब कुछ कर लिया, तो अब उनका वालिद उनकी ज़िंदगी में वापस आ गया है। मगर sahiba को चाहिए था कि वो दोनों साइड्स को क्लियर रखती और अपने वालिद से भी मुलाकात रखती और अपनी वालदा से भी मुलाकात रखती। लेकिन जब sahiba ने अपने आ, वालिद से मिलना जो है वो शुरू कर दिया लेकिन वालदा को मिलना बंद कर दिया, तो उसके बाद अब फाइनली आकर जो nisho बेगम है उन्होंने इल्ज़ामात आयद किए। उन्होंने आपको बताऊं कि बयालीस साल के बाद अपने वालिद इमाम रब्बानी उनका नाम है जी, उनसे मुलाकात की थी, जिससे उनकी वालदा और उनकी पैदाइश से कबल ही अलहदगी हो गई थी। sahiba ने आपको याद होगा कि बताया था कि अभी वो पैदा भी नहीं हुई थी जब उनके वालिद उनको छोड़कर चले गए थे। nisho बेगम ने पहली तलाक ख़त्म होने और sahiba के दस साल के होने के बाद दूसरी शादी की थी, यानी दस साल तक sahiba को वो पालती रही थी। sahiba के वालिद की पहली बार मुलाकात के सात माह के बाद अब nisho बेगम ने यह इंकशाफ किया है कि वो गुज़श्ता नौ महीने से अपनी बेटी से नहीं मिल सकी, ना उनसे मुलाकात होने का ना उनसे मुलाकात हो सकी है और उसका सबब उन्होंने बेटी के वालिद को करार दिया है कि उन्होंने मेरी बेटी का दिमाग जो है वो ख़राब किया, जिसके बाद जो है वो ये सब कुछ हुआ है। तो जनाब ये दुख भरी कहानी जो है ये सुनकर ऑब्वियसली माँ चाहे जैसी भी हो, आपको चाहे कितना भी गिला हो, अगर sahiba जो हैं वो मेरा ये प्रोग्राम देख रही हैं, तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि वालदैन का नेमुल बदल कोई भी नहीं हो सकता। आपकी वालदा से ठीक है ज़िंदगी में बहुत सारी गलतियाँ कोताहियाँ हुई होंगी, लेकिन आपको वो गलतियाँ कोताहियाँ नहीं देखनी। आपको ये देखना है कि आपकी वालदा ने आपको ज़िंदगी के उस मोड़ पर इंतहाई तकलीफ़ के साथ ना सिर्फ पैदा किया बल्कि इंतहाई तकलीफ़ों के साथ आपको पाला पोसा, आपको बड़ा किया। तो अब आपको ऐसा नहीं करना चाहिए, आपको अपनी वालदा से रुजू करना चाहिए। जनाब ये आज का वीडियो था। बारी जी आप लोगों की आई कमेंट सेक्शन में और बताइए कि आप अपनी किस पसंदीदा शख्सियत के बारे में जानना चाहते हैं। जो कुछ भी आप सुनना जानना चाहते हैं कमेंट सेक्शन में आइए, शेयर कीजिए, पर्सनली जवाब दूंगी। मजीद खबरें, व्लॉग्स, interviews और सियासी तजज़िए जानने के लिए मेरे साथ कनेक्टेड रहना हरगिज़ मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।